केंद्रीय रेल मंत्री suresh prabhu ने कहा कि सरकार की रेलगाड़ियों की गति बढ़ाकर 600 किलोमीटर प्रति घंटा करने पर नजर है। इसके लिए वह Apple जैसी वैश्विक प्रौद्योगिकी कंपनी के साथ बातचीत कर रहे हैं। उन्होंने यह भी कहा कि नीति आयोग ने दो व्यस्त रूट दिल्ली मुंबई और दिल्ली कोलकाता मार्गों पर गतिमान एक्सप्रेस की रफ्तार बढ़ाने के लिए अट्ठारह हजार करोड़ रुपए के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। उद्योग मंडल एसोचैम के एक कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि इस मंजूरी के साथ गतिमान एक्सप्रेस की रफ्तार बढ़कर 200 किलोमीटर प्रति घंटा से अधिक हो जाएगी। उन्होंने कहा, आप खुद से इसकी कल्पना कर सकते हैं कि इससे यात्रा के समय कितनी बचत होगी। भविष्य की योजना साझा करते हुए प्रभु ने कहा कि सरकार ने छः आठ महीने पहले ट्रेनों की गति 600 किलोमीटर प्रति घंटा से अधिक करने की दिशा में काम करने के लिए बड़े प्रौद्योगिकी कंपनियों को बुलाया था। साथ ही उन्होंने कहा कि हम Apple जैसी कंपनियों के साथ पहले से बातचीत कर रहे हैं। देश के प्रौद्योगिकी का आयात नहीं किया जाएगा, बल्कि उसका यहाँ विकास किया जाएगा। इसके लिए सुरक्षा की महत्वपूर्ण चिंता का विषय है। भारतीय रेल ऐसे डिब्बों के प्रयोग की योजना बना रहा है जो अल्ट्रासोनिक प्रौद्योगिकी के जरिए रेल में टूट फूट का पता लगा सके, ताकि सुरक्षा का ध्यान रखा जा सके। और भी खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और हमें सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप देश दुनिया की बड़ी खबरों से वंचित ना रह पाएँ।